Hello friend, welcome back to our channel. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि N T P C C B T 1 2020 और 21 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके ओरिजिनल आंसर की के फॉर्म में हम उनका डिटेल एक्सप्लेनेशन लेकर आए हैं। उसी के क्रम में ये हमारा दूसरा वीडियो है जो 28 दिसंबर 2020 के Shift 1 में पूछा गया था। अगर आप हमारे पहले वीडियो को नहीं देखे हैं तो मैं आई बटन और इसके डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दूंगा, जहां से आप इसको जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक करिए और अपना जो भी सजेशन है हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। 36 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? 36 नंबर क्वेश्चन कहता है, महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्रक उपक्रम की सूची में निम्न में से कौन सी कंपनी शामिल है? महारत्न कंपनी में कौन सी शामिल है? तो ये कोल लिमिटेड इंडिया वाला जो है, सेंट्रल कोल लिमिटेड, ये नहीं है, ठीक है। पर्यटन वाला भी नहीं है, कोचिन शिपयार्ड भी नहीं है। इसका राइट आंसर है कोल इंडिया लिमिटेड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 37, इसको करके देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे? तो इसका आंसर है नीलम संजीव रेड्डी। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि नीलम संजीव रेड्डी 6 नंबर के राष्ट्रपति थे। कितने नंबर के थे? तो 6 नंबर के थे। इनका कार्यकाल जो था उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर से बेरासी तक का, 1977 से बेरासी तक का इनका कार्यकाल था। 6 नंबर के ये राष्ट्रपति थे। सिर्फ 54 ईयर में, 54 ईयर के उम्र इन्होंने राष्ट्रपति का पद संभाल लिया था, ठीक है। तो सबसे यंगेस्ट राष्ट्रपति, सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट के रूप में नीलम संजीव रेड्डी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर राज्य के सेवन सिस्टर राज्य के सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर भारत के सेवन सिस्टर राज्य के सदस्य नहीं है? तो जैसा कि आपको पता होगा कि सेवन सिस्टर में कौन-कौन से आते हैं, तो सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश के बाद में असम है, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड है, नागालैंड के बाद में मणिपुर, मिजोरम, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा, और त्रिपुरा। इनमें से यही इतने जो हैं ये सेवन सिस्टर्स में आते हैं। तो त्रिपुरा भी आते हैं, मेघालय भी आते हैं, मिजोरम भी आते हैं। सिक्किम जो है दोस्त, ये सेवन सिस्टर में नहीं है। सिक्किम जो है ये सेवन सिस्टर में नहीं आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कहता है कि दोस्तों की एक समूह में इस प्रकार व्यवस्था में बैठा है कि उनमें से प्रत्येक एक अष्टभुज के कोण पर बैठा है, सभी केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। मेघा राधा के विकर्णतः सामने बैठी है। तो हम सबसे पहली बात कि अष्टभुज एक बना लेते हैं। तो चलिए हम एक अष्टभुज बनाते हैं। हमने एक अष्टभुज बना लिया दोस्त, ये एक ही है यहाँ से यहाँ तक अष्टभुज बना लिया हमने। अब कहता है कि मेघा सीमा के बाईं ओर बैठा है। मेघा जो है सीमा, तो हम कहीं भी सीमा को बैठा लेते हैं। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे सीमा बैठी है, तो सीमा के ठीक बाएं ओर, सीमा के बाईं ओर कौन बैठा है? मेघा बैठा है। तो मेघा यहाँ पे आ जाएगी, मेघा यहाँ पे आ जाएगी बाईं ओर, सीमा के बाईं ओर मेघा बैठी है। रमन सीमा के बगल में और गोविंद के सामने बैठा है। सीमा के बगल में देखिए तो सीमा के बगल में कब होगा? मेघा के इधर तो होगा नहीं, यानी कि सीमा के दाहिनी ओर जो होगा वही तो सीमा के बगल में होगा, क्योंकि बाईं ओर का सीट ऑलरेडी रिजर्व हो चुका है। ठीक है, तो गोविंद क्या कहता है क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा। रमन सीमा के बगल में और गोविंद के सामने बैठा हुआ है, तो रमन जो है यहाँ बैठेगा सीमा के बगल में और गोविंद के सामने बैठा हुआ है। तो दोस्त विकर्ण के ठीक सामने कौन सा होगा? ये वाला होगा ना। तो यहाँ पे कौन बैठा हुआ है? गोविंद बैठा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे गोविंद बैठा हुआ है। गोविंद चंद्रा के दाईं ओर बैठा हुआ है, तो चंद्रा डेफिनेटली चंद्रा कहाँ होगी? यहाँ पे होगी चंद्रा, तभी तो इस चंद्रा के दाईं ओर गोविंद बैठा होगा। ठीक है, अब इतना ही पे देखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहता है चंद्रा के सामने कौन बैठा हुआ है। तो देखिए चंद्रा यहाँ पे है और इसके सामने, इसके सामने कौन बैठा हुआ है? चंद्रा के सामने, तो चंद्रा के सामने सीमा बैठा हुआ, सीमा बैठी हुई है। ठीक है, उम्मीद करते हैं समझ आया होगा आपको। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों। इस तरह के क्वेश्चन में एक्चुअली होता क्या है कि ये आपको देखना पड़ता है कि क्वेश्चन क्या कहता है। बहुत ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको सभी को बैठाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगले दो तीन लाइन को आप पढ़ेंगे, दो तीन को बैठाएंगे, उसी में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप सबसे पहले ये देख लें कि पूछ क्या रहा है, उसके बाद में इस चीज़ को बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। जैसे मान लीजिए कि इसी क्वेश्चन में अगर हम इसको सबको बनाने लगते तो शायद हमको कम से कम एक मिनट का समय और लग जाता, जबकि आंसर हमको आधा बनाने पे ही मिल गया है। तो कभी भी सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन में इस तरह की चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, एक धनराशि का 10% वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज पाँच सौ रुपये है। समान समय में के लिए समान दर से समान राशि का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? दोस्तों आपको जैसा कि पता है कि साधारण ब्याज में जितने भी राशि होते हैं ना, वो हर साल इक्वल अमाउंट में जुड़ते जाते हैं। तो अगर ये दो वर्ष में 500 हो जाता है इसका ब्याज, मतलब ये होता है कि एक वर्ष में कितना होगा इसका चक्रवृद्धि ब्याज, तो एक वर्ष में होगा ढाई सौ रुपये। तो पहले वर्ष में भी ढाई सौ और तो सेकंड वाले वर्ष में भी कितना होगा, सेकंड वाले ईयर में भी ढाई सौ होगा। और आपको पता है कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, तो ब्याज पे ब्याज होता है, यानी कि पहले वाले जो भी अमाउंट इसका रहा होगा उस पर तो ब्याज ढाई सौ रुपये लग ही चुका है सेकेंड ईयर में, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, ब्याज पर भी ब्याज लगता है, यानी कि जो ढाई सौ रुपये हैं इसका फर्स्ट ईयर का ब्याज, इस पर भी तो ब्याज लगेगा दस परसेंट के दर से, तो इस पर ब्याज लगेगा तो ढाई सौ का दस परसेंट कितना हो जाता है, पच्चीस रुपये। ढाई सौ का दस परसेंट कितना हो जाता है, ढाई सौ फर्स्ट वाले में, सेकेंड वाले में भी ढाई सौ, ठीक है, सॉरी ये थोड़ा सा, तो ढाई सौ फर्स्ट वाले में भी, सेकेंड वाले में भी ढाई सौ, और फर्स्ट वाले पे भी लगेगा कितना, ट्वेंटी फाइव, इसका दस परसेंट, यानी कि कुल मिला के आपका कितना हो गया, सबको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव टू फाइव आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये तो सबको पता होगा, सबरीमाला मंदिर जो है कहाँ है, केरल में स्थित है। सबरीमाला केरल में। इसी में इसी मंदिर की अभी हाल ही में ये ज़्यादा फेमस इसलिए है और एग्ज़ाम में भी इसलिए पूछा गया है क्योंकि इसमें अभी महिलाओं को नहीं दिया गया था एंट्री प्रवेश करने का ये, लेकिन इस बार अब महिलाएं भी इसमें प्रवेश कर सकती हैं, इसलिए ये क्वेश्चन करेंट से रिलेटेड था, इसलिए ऐसा पूछा है। तो अक्सर इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अब आता है ऐसा क्वेश्चन, देखिए इसमें विकल्प को चुनने की बात आती है। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करें कि इसमें देख लें कि आखिर कौन-कौन ऐसे लेटर हैं जिसका यूज किया गया है। तो हम जहाँ तक देख पा रहे हैं इसमें लेटर सिर्फ ए, बी और सी है, ये तीन ही है जो कि यूज किया गया है। ठीक है, डी और ई इसमें नहीं है। तो हम ए बी सी यानी कि तीन के फॉर्म में होगा या तीन के अलावे तीन के अलावे छः के फॉर्म में होगा। तो हम तीन तीन में देखते हैं। सी डैश बी यानी कि इस वाले फर्स्ट में क्या कमी है, तो ए की कमी है। अगर ये हो जाए तो ए बी सी का सीरीज कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट थ्री को देखिए, बी ए क्या कमी है, तो सी की कमी है। ठीक है, इसी तरह से आगे चलिए सी ए बी, ठीक है, इसमें क्या कमी है, आगे वाले में क्या कमी है, बी, इस वाले इस तीन में क्या कमी है, इस तीन में तो यहाँ पे बी नहीं है, तो चलिए बी इतना पे ही देखिए क्या मेरा कहीं आंसर मैच कर रहा है, ए सी बी, ए सी बी कहीं मैच कर रहा है, ए सी बी मैच कर रहा है सेकेंड नंबर में, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। एग्जाम में इस तरह से बनाएंगे, बाकी अगर आपको ऐसे देखना हो तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं, सब कंप्लीट करके आंसर यही आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं अगला question, question number forty three. Question number forty three mathematics का क्वेश्चन है। यह कहता है कि एक रस्सी को तीन अलग-अलग भागों में विभाजित किया गया है। पहली भाग की पूरी लंबाई एक बटा पाँच है, जो पहली वाला भाग जो है, पहला अंश जो है उसका, इसका जो भी लंबाई है उसका एक बटा पाँच है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि अगर टोटल रस्सी की लंबाई एक्स है तो फर्स्ट वाला पार्ट कितना हो जाएगा, एक्स का बाई फाइव। अब कहता है दूसरा भाग पहले भाग का तीन बटा दो है, तीन बटा दो है, तो पहले भाग का, तो सेकेंड वाला पार्ट कितना हो जाएगा, एक्स बाई फाइव का three by two, x by five का थ्री बाई टू। ठीक है, एक्स बाई फाइव का थ्री बाई टू होगा। तो यहाँ पे इसको निकालेंगे कितना हो जाएगा, थ्री एक्स बाई टेन, तो ये कितना हो जाएगा, सेकेंड वाला पार्ट हो जाएगा, ये फर्स्ट वाला पार्ट हो जाएगा। तो कहता है रस्सी का तीसरा भाग कितना अंश है, तो टोटल रस्सी कितना है, एक्स है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपको कितना आ जाएगा, टेन एल सी एम होगा, टेन एल सी एम होगा, ये हो जाएगा two, two x plus three x, यानी कि यहाँ इसको भी सॉल्व करेंगे तो फाइव एक्स बाई टेन यानी कि एक्स बाई टू आ जाएगा। टोटल रस्सी कितना है, एक्स है, और इन दोनों पार्ट को मिलाकर कितना इसमें से निकल गया, तो एक्स बाई टू निकल गया, तो बचा कितना, एक्स बाई टू ही बचेगा। तो एक्स बाई टू यानी कि एक्स बाई टू, हम रस्सी को एक्स माने तो कितना अंश बचेगा, तो वन बाई टू बचेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता है चार दिए गए शब्द दिए गए हैं, इनमें से कौन सा चौथा से असंगत है या भिन्न है, इस चीज़ को चुनना है। तो आप देखिए चौक, मार्कर, पेन और पुस्तक। चौक, मार्कर, पेन और पुस्तक। चौक का काम लिखना, मार्कर का काम भी लिखना, पेन का काम भी लिखना, पुस्तक का काम पढ़ना। इसलिए इसमें पुस्तक क्या होगा, डिफरेंट हो जाएगा और पुस्तक राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है 2400 के 12% में क्या ऐड किया जाए, 2400 के 12% में क्या ऐड किया जाए कि योगफल 5400 के 18% के बराबर हो जाए। तो सबसे पहले देखिए 2400 का 12%, ट्वेल्व बाई हंड्रेड में अगर हम x को ऐड करते हैं, अगर हम सॉरी x को ऐड करते हैं Twenty four hundred twelve by hundred plus x equal to fifty four hundred multiply by eighteen by hundred. इसको काटेंगे, डबल जीरो से ये कटेगा, इससे ये कटेगा, यानी ये हो जाएगा कितना, बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस चार, यानी कि ये दो सौ अट्ठासी प्लस एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, अठारह चौके बहत्तर, दो सात, अठारह पचे नब्बे, कितना हो जाएगा नौ सौ बहत्तर। ठीक है, अब एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा नौ सौ बहत्तर में से आप दो सौ अट्ठासी को माइनस करेंगे, आपका कितना हो जाएगा सिक्स एट फोर, राइट आंसर। ठीक है, आगे फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, कहता है क्या, इसमें से किस भारतीय राज्य की सबसे लंबा मुख्य भूमि यानी मेनलैंड सागर तट से जुड़ा हुआ है। तो आप सभी को पता होगा कि सागर तट वाला सबसे ज़्यादा तटीय वाला भाग कौन सा है, गुजरात है। अगर यही भारतीय ना पूछकर प्रायद्वीपीय भारत पूछता तो प्रायद्वीपीय भारत का, प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत के सबसे ज़्यादा किसका है, तो आंध्र प्रदेश का, सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश का। लेकिन यहाँ भारत पूछा है तो गुजरात की ऐसी तट बहुत ज़्यादा तट है सबसे ज़्यादा जो समुद्र से घिरा हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता है एक्स और वाई, एक्स व वाई मिलकर एक काम को बारह दिन में करता है, तो एक्स प्लस वाई किसी काम को बारह दिन में करता है, वाई और जेड इसे अठारह दिन में करता है, तो वाई और जेड इसको अठारह दिन में करता है, एक्स और जेड इस काम को पंद्रह दिन में करता है, एक्स और जेड इस काम को पंद्रह दिन में करता है, तो बताइए कि एक्स और वाई, एक्स वाई और जेड एक साथ काम करके इस काम का कितना दिन में पूरा कर लेंगे, लगभग में ये बोल रहा है। तो इन तीनों का एलसीएम आप निकालेंगे, इन तीनों का एलसीएम आ जाएगा वन एटी, यहाँ आ जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पे टेन और यहाँ पे ट्वेल्व। अगर इन तीनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, two into A plus B plus C equal to कितना, थर्टी सेवन। तो A plus B plus C का वैल्यू कितना हो जाएगा, A plus B plus C equal to thirty seven by two. ये काम थर्टी सेवन बाई टू के स्पीड से करेंगे, टोटल काम कितना है one eighty, one eighty thirty seven, two ऊपर चला जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अगर 360, ये क्या आ जाएगा 360 बाई 37 लगभग में पूछ रहा है, और इसको आप काटेंगे तो 9.9 समथिंग आएगा, लेकिन लगभग में ये आपसे पूछ रहा है, मतलब कि लगभग दस सेंटी दस दिन इसमें होना चाहिए, लगभग 10 दिन होना चाहिए। ठीक है, समझ आ रहा है? आगे चलते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को, ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ट्रिग्नोमेट्री का एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन अक्सर एनटीपीसी में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन कहता है one by sine square sixty five degree plus cos square fifty five degree plus sine fifteen degree by cos seventy five degree plus cos sixty five degree by sine twenty five degree. तो जैसा कि आ, हम आपको पिछले सेशन में बताए थे कि sine ninety minus theta, sine ninety minus theta equal to क्या होता है, कॉस थीटा। इस तरह से अगर यहाँ पे साइन फिफ्टीन डिग्री है तो हम sine ninety minus seventy five degree इसको लिख सकते हैं, यानी कि साइन फिफ्टीन डिग्री को, साइन फिफ्टीन डिग्री को हम लिख सकते हैं sine ninety degree minus seventy five degree, और sine ninety degree minus seventy five degree equal to cos seventy five degree हो जाएगा। समझ आ रहा है? यानी कि ऊपर वाले भाग में भी ये, ये इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, कॉस सेवेंटी। ठीक इसी तरह से इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, साइन ट्वेंटी फाइव। तो ये दोनों कट जाएगा एक दूसरे से, है ना, ये दोनों कट जाएंगे ना, तो ये दोनों कटने के बाद इनका भी वैल्यू वन, इनका भी वैल्यू वन। और यहाँ पे आपको पता है कि sine square theta, sine square theta, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। तो यहाँ भी वन बाई वन यानी कि वहाँ पे भी वन हो जाएगा, इसका वैल्यू भी वन आ जाएगा। यानी कि कुल मिला के यहाँ पे one plus one plus one यानी कि three, three equal to root three tan theta. तो tan theta equal to three by root three यानी कि रूट थ्री। आपको पता है कि टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू कितना होता है, रूट थ्री। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं, forty nine question. Forty nine number question कहता है स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा। ये बहुत ही फेमस है, किनके द्वारा कहा गया है? बाल गंगाधर तिलक द्वारा। दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वो कौन थे? महात्मा गांधी के, गोपाल कृष्ण गोखले जो थे वो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे एम के गांधी, एम के गांधी के राजनीतिक गुरु। भगत सिंह कौन थे? तो भगत सिंह के बारे में तो आपको पता ही, ये कौन सा नारा दिए थे? ये इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। ठीक है, चंद्रशेखर आज़ाद कौन थे? तो चंद्रशेखर आज़ाद का नाम कब आया था? तो ये काकोरी कांड जो हुआ था, लूट वाला कांड, उसमें काकोरी कांड में इनका नाम बहुत ज़्यादा आया था। ठीक है, आगे चलते हैं अगला question, fifty number question. Fifty number question बहुत ही ईजी है, आप इसको सॉल्व करें। तो सॉल्व करेंगे तो one eighty divided by one eighty divided by इसको करेंगे तो दो दूना चार दूना आठ और प्लस नौ आठ और नौ सत्रह एक अठारह डिवाइडेड बाई अठारह प्लस सैंतीस माइनस बीस, तो ये यहाँ से आ जाएगा दस और प्लस सैंतीस माइनस बीस, यानी कि सैंतालीस माइनस बीस, सैंतालीस माइनस बीस सत्ताईस आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत इजी आता है क्वेश्चन, इसी तरह का क्वेश्चन अक्सर देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन है गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में है? तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि गोबी जो है ना, चीन और मंगोलिया, चीन मंगोलिया, मंगोलिया, मंगोलिया जो है इसी के बीच में जो पड़ता है ना गोबी है, बहुत ही बड़ा मरुस्थल है। ठीक है, तो ये कहाँ पड़ता है? चीन मंगोलिया, ये पड़ता है एशिया में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है 52 number question. 52 number question क्या कहता है, इस चीज़ को देखिए ज़रा। कहता है कि if all the special characters are dropped from the below arrangement which of the following will be the tenth to be right of X. कहता है कि अगर इनके जितने भी सिंबल हैं, स्पेशल करेक्टर हैं, जैसे कि हैज़ है, स्टार है, परसेंटेज है, इन सब को अगर हटा दिया जाए तो बताइएगा कि एक्स के राइट में दसवें नंबर पर कौन सा होगा। तो ठीक है, स्पेशल कैरेक्टर को हटा देते हैं, हम देखते हैं, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर से दिखेगा। तो जूम करने के बाद आप ध्यान से देखेंगे कि जैसे ही आप स्पेशल कैरेक्टर को हटाएंगे, ठीक है, तो one two three four five six seven eight nine ten, ten number पर कौन आ रहा है? आर आ रहा है। आर इसका क्या हो जाएगा? और राइट आंसर हो जाएगा। समझ आ रहा है ना? ठीक है, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है कि पदार्थ की मात्रा मापने के लिए निम्न में से किसका यूज किया जाता है? तो पदार्थ का मात्रा मान मापने के लिए मोल का यूज किया जाता है। एक मोल बराबर कितना होता है? एक मोल इक्वल टू होता है six point zero two two into ten to the power twenty three अणु। ठीक है, इतने अणु होते हैं एक मोल में। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ये वाला क्वेश्चन कि बताइए कि एक मोल में कितना होता है, तो six point zero two two into ten to the power twenty three अणु होते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं।
वर्ष 2019 में पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार किनको मिला था? तो पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार ए अच्युतम नंबूदरी को मिला था। ठीक है, ये करंट का क्वेश्चन है। आप ज़्यादा कोशिश कीजिएगा कि आने वाले एग्जाम में 2020 और 21 के करंट को ध्यान से देख लिया जाए। ठीक है, सामान्य रूप से केंद्रीय प्रवृत्ति मापों में निम्नलिखित में से उपयुक्त औसत मान क्या होता है? औसत मान क्या होता है? तो दोस्तों आपको पता ही होगा माध्यिका क्या होता है। माध्यिका यानी कि जो भी नंबर गिवन होते हैं 8, 10, 12, उन सभी के मिडिल यानी कि बीच में कौन से नंबर आ रहे हैं वही तो आपका माध्यिका होते हैं। ठीक है, लेकिन माध्य में क्या होता है? माध्य में जो भी नंबर दिया गया होता है उन सभी को ऐड करना होता है। ऐड करने के बाद में जितने भी नंबर होते हैं सबसे ऊपर उनका सम होते हैं और सम बाई नंबर करते हैं। तो एवरेज में भी तो हम वही करते हैं। एवरेज में भी क्या करते हैं, जो भी नंबर गिवन होता है उसका सम करते हैं और नीचे में क्या करते हैं, नंबर करते हैं। बहुलक में क्या है, जो भी सीरीज गिवन है उन सभी में सबसे ज़्यादा कौन नंबर आ रहा है वही तो आपका बहुलक। रेंज मैक्सिमम और मिनिमम के बीच का डिफरेंस कितना है, ये क्या होता है, रेंज होता है। ठीक है, तो ये कहता है कि उपयुक्त औसत क्या होगा, तो उपयुक्त औसत के लिए माध्य ही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि माध्य एक तरह से क्या है, औसत ही तो है। ठीक है, कहता है कि इसमें से कौन सा ये जो है उपयुक्त करके नहीं बनाया गया। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन बहुत बार गलत हो जाता है, हम लोग क्वेश्चन को पढ़ते नहीं हैं, ध्यान से देखिएगा, उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। बहुत लोग इसको नहीं देखता है और बनाया जा सकता है खोज लेता है। ठीक है, तो नहीं बनाया जा सकता है मैं, आप जो भी इसमें गिवन है कोई ऐसे आप लेटर को ढूंढिए जो इसमें मौजूद नहीं हो। तो आप G A T S A T सब अवेलेबल है, G are you N N नहीं है, यानी कि ऊपर में आप देखिए इसमें एन कहीं अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो ग्रंट इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच में कब हुआ था? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सबको पता होगा, 1856 में हुआ था। 1826 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, फर्स्ट युद्ध हुआ था, जो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ, जिसमें बाबर क्या हुआ था, विजयी हुआ था। ठीक है, इसी तरह से 1761 ईस्वी में, 1761 ईस्वी में पानीपत का थर्ड युद्ध हुआ था। जो थर्ड युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? अहमद शाह अब्दाली, अब्दाली, अब्दाली और मराठों के बीच में, और मराठों के बीच में, जिसमें इसमें इस युद्ध में कौन विजयी हुए थे? तो इस युद्ध में अब्दाली विजयी हुआ था। ठीक है, तो फर्स्ट युद्ध, फर्स्ट युद्ध कब हुआ था? 1526 में, किसके किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी। सेकंड युद्ध 1556 अकबर और हेमू, और थर्ड किसके बीच में हुआ? 1761 अब्दाली और मराठों के बीच में। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन कहता है एक ट्रायंगल के कोण two x three x minus eight और five x minus twelve degree है, तो त्रिभुज के सबसे बड़े कोण की माप क्या होगी। इस कंडीशन में आपको पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का माप 180 डिग्री होता है, तो यहाँ से बनाएंगे two x plus three x minus eight plus five x minus twelve, five x minus twelve, five x यहाँ पे माइनस समझ लीजिएगा, माइनस ट्वेल्व इक्वल टू कितना वन एटी डिग्री। यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यानी कि माइनस ट्वेंटी हो जाएगा और इधर आएगा टू एक्स थ्री एक्स और फाइव एक्स, यानी कि इधर आ जाएगा टेन एक्स और इधर आ जाएगा कितना टू हंड्रेड, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा ट्वेंटी। तो सबसे छोटा एंगल कितना हो जाएगा, सबसे छोटा एंगल कितना हो जाएगा two into twenty, two into twenty यानी कि फोर्टी डिग्री। उसके बाद में थ्री एक्स माइनस एट यानी कि साठ, बीस यही साठ, साठ में से आठ घटाएंगे तो कितना सेकंड वाला एंगल जो कितना बचेगा अंठावन। और सबसे बड़ा एंगल जो आपसे पूछ रहा है बीस पच्चीस सौ में से बारह, यानी कि सौ में से आप बारह घटाइए कितना बचेगा अट्ठासी, तो अट्ठासी डिग्री इसका सबसे बड़ा एंगल, और आपसे पूछ भी रहा है सबसे बड़ा एंगल, ठीक है। आगे कहता है साइन थ्री बाई फोर और कॉस फाइव बाई फोर, इन, इन सभी का वैल्यू दे रखा है, तो आपसे पूछ रहा है कि one plus tan theta by one minus cot theta का वैल्यू क्या होगा। जब कभी भी ऐसा कंडीशन आए तो आप इसमें आपको पता होता है कि टेन थीटा इक्वल टू कितना होता है साइन बाई साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। तो साइन थीटा अगर थ्री बाई फोर है तो कॉस थीटा भी इसमें डिवाइड करेंगे कितना फाइव बाई फोर। इसको अगर सॉल्व करेंगे three by four multiply by four by five, ये कटेगा और आपका टेन थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा थ्री बाई फाइव, ठीक है। अगर टेन थीटा का थ्री बाई फाइव आ जाएगा तो one plus three by five by one minus cot tan का उल्टा होता है यानी कि फाइव बाई थ्री। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो एट बाई फाइव और नीचे आप सॉल्व करेंगे तो माइनस टू बाई थ्री, ये फाइव है, यानी कि ये आ जाएगा eight by five multiply by minus three by two, ठीक है। टू से ये जाएगा फोर टाइम्स में, यानी आ जाएगा कितना minus twelve by five, minus twelve by five आपका राइट आंसर होगा, ठीक है।
दो संख्याओं का योग साठ है, उनके मसप और लसप इतना है, तो बताइए कि दोनों संख्याओं के व्युत्क्रम का योग क्या होगा। आपको पता है दोनों संख्या, अगर मान लेते हैं कि संख्या ए और बी है, फर्स्ट संख्या ए और बी है, तो इनके व्युत्क्रम का सम क्या होगा, one by A plus one by B, one by A plus one by B, यानी इसको सम करेंगे आप A B A plus B, यही तो होगा व्युत्क्रम, यही तो होगा। तो कहता है कि इनका योग ऑलरेडी दे रखा है साठ। आपको पता है कि मस और लस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो उन दोनों संख्याओं का क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, यानी कि मस गुने लस इक्वल टू पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, यानी कि बारह गुने बहत्तर आप करेंगे इसको, बारह पच्चीस साठ करेंगे, ठीक है, तो पाँच बट्टे बहत्तर आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है लोकसभा की सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो लोकसभा की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन है, ये आपको भी पता होगा, पाँच सौ बावन। वर्तमान में लोक संख्या, लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में पाँच सौ पैंतालीस है। पाँच सौ पैंतालीस में से पाँच सौ तीस लोकसभा मेंबर जो हैं ये राज्य से चुने जाते हैं। ठीक है, राज्य से चुनने के बाद में तेरह ऐसे हैं जो यूनियन टेरिटरी से चुने जाते हैं और दो ऐसे हैं जो एंग्लो भारतीय ये हैं, एंग्लो इंडियन हैं, जिनको राष्ट्रपति मनोनीत करता है। इस तरह से कुल मिलाकर अभी वर्तमान में अगर पूछे तो पाँच सौ पैंतालीस है और अगर अधिकतम संख्या की बात करें तो पाँच सौ बावन, पाँच सौ बावन से ज़्यादा सदस्य नहीं हो सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है? तो आपको पता होगा, ये भी काफ़ी करंट का क्वेश्चन है कि जोजिला दर्रा जो है, जोजिला दर्रा जो है श्रीनगर को, श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। ठीक है, श्रीनगर को लेह से जोड़ता है जोजिला दर्रा, जोजिला पास। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वह सबसे बड़ी संख्या बताएं जिससे एक सौ पचपन, दो सौ साठ, तीन सौ पंद्रह को विभाजित करने पे शेषफल क्रमशः पाँच, दस और पंद्रह आते हैं। तो इन सभी को माइनस करेंगे तो वो संख्या क्या आ जाएगी, वन फिफ्टी, इसमें से दस माइनस करेंगे टू फिफ्टी, इसमें से पंद्रह माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड। इन सभी का अगर आप एच सी एफ निकालना शुरू करेंगे तो आपको, आप देख के ही बता सकते हैं। देखिए पचास से ये भी कट रहा है, पचास से ये भी कट रहा है, पचास से ये भी कट रहा है, पचहत्तर से ये कट रहा है, पचहत्तर से ये नहीं कट रहा है, तो पचास से जब कट रहा है तो ऑलरेडी इसका, वैसे आप इसका तरीका होता है कि इसका आप एच सी एफ निकाल लीजिए, इन दोनों संख्याओं का एच सी एफ, इन तीनों का एच सी एफ निकालिएगा, पचास आएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्य नहीं है? तो आपको पता होगा सुरक्षा परिषद के चयन चीन, फ्रांस, यूके, अमेरिका, यूके, अमेरिका यानी यूएसए और रूस है। इतने क्या हैं? संयुक्त राष्ट्र के अस्थायी सदस्य हैं, ये सभी अस्थायी सदस्य हैं। जापान इसके सदस्य नहीं है, ठीक है। सेरीकल्चर शब्द किससे संबंधित है? तो सेरीकल्चर शब्द रेशम उत्पादन से संबंधित है, रेशम की खेती करने से संबंधित है सेरीकल्चर, ठीक है। मधुमक्खी पालन से रिलेटेड क्या है? मधुमक्खी पालन जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं पीसी कल्चर, इसको कहते हैं पीसी कल्चर, ठीक है। इसी तरह से पक्षी पालन को क्या कहते हैं? पक्षी पालन को हम एवी कल्चर बोलते हैं, एवी कल्चर, पक्षी पालन को एवी कल्चर कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से मछली को क्या कहते हैं? मछली को क्या कहते हैं? पीसी कहते हैं। मधुमक्खी, सॉरी दोस्त, मछली को पीसी, मछली को पीसी, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर और पक्षी पालन को एवीकल्चर, एवी। और रेशम की खेती के लिए क्या यूज होता है? सेरीकल्चर, ठीक है। मधुमक्खी के लिए एपी, मछली के लिए पीसी, रेशम के लिए सेरी और पक्षी के लिए एवीकल्चर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत के केंद्रीय आलू संसद, संसद संस्थान सीपीआरआई कहाँ स्थित है? तो सीपीआरआई शिमला में स्थित है। शिमला हिमाचल प्रदेश का कैपिटल है, हिमाचल प्रदेश का कैपिटल है शिमला। वहीं पे आलू संस्थान, केंद्रीय आलू संस्थान का स्थापना किया गया है या उसके जो भी हैं। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा देश बिम्स्टेक के सदस्य नहीं है? तो सबसे पहली बात कि बिम्स्टेक का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। बिम्स्टेक में फुल फॉर्म कोई आ, बहुत सारे ऐसे का कहना है कि बी से बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, ऐसा कुछ नहीं है। बिम्स्टेक का, बिम्स्टेक से उससे हम देश का नाम नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है। बिम्स्टेक का हेड क्वार्टर आपको अक्सर पूछता है, ढाका है। ढाका कहाँ है आपको पता होगा, ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। बांग्लादेश की राजधानी जो है ढाका है और उसी ढाका में इसका हेड क्वार्टर है। इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था बिम्स्टेक की स्थापना, ठीक है। अभी प्रेजेंट टाइम में इसके सात मेंबर हैं, प्रेजेंट में इसके सात मेंबर हैं। वो कौन कौन से मेंबर हैं तो चलिए हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो भारत, नेपाल, भूटान, भारत ये है। उसके बाद में म्यांमार, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और एक और है थाईलैंड। तो दोस्तों ये तीन हो गए, नेपाल, भूटान, भारत, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और थाईलैंड। इसमें मालदीव नहीं है। तो बिम्स्टेक में कौन सा सदस्य देश नहीं है? तो इसमें मालदीव नहीं है। कौन कौन से हैं, हो सकता है कि अगली बार आपसे पूछ दे कि इसमें से कौन सी हैं, तो ध्यान रखिएगा इसमें भी प्रेजेंट में सात हैं, नेपाल, भूटान, भारत, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका, थाईलैंड। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ढाका। ढाका कहाँ है? बांग्लादेश की राजधानी है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में की गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए आपको अलजेब्रा में तो आप कोशिश कीजिए कि इसमें वैल्यू पुट करके हम इसका मान को निकालें। जब कभी भी आप यहाँ पे देखिए ज़रा, आप इसको थोड़ा सा सोचिएगा, हमने ऐसे सोचा तो हमको ये पता चला कि अगर यहाँ पे हम x का वैल्यू चार रख दें, y का वैल्यू माइनस टू रखें और z का वैल्यू वन रखें, तो पूरी तरह से ये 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 ती, ये दोनों जो है आपको सेटिस्फाइड करेगा। आप करके देखिएगा, x का वैल्यू फोर रखिएगा तो ये कितना हो जाएगा, x का वैल्यू टू, y का वैल्यू माइनस टू यानी कि माइनस वन, टू से माइनस वन जाएगा यानी कि वन बचेगा। ठीक इसी तरह से y बाई टू या y माइनस टू, यहाँ पे इसका वैल्यू हो जाएगा minus one, J two by Z यानी z का वैल्यू वन है तो minus one plus two one हो जाएगा। अब पूछ रहा है कि z बाई टू, तो z का मान कितना है one by two plus two by x यानी कि x का मान फोर है यानी कि ये भी वन बाई टू, यानी कि one by two plus one by two equal to कितना होगा, वन होगा, यानी कि इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि five whole two by three plus zero point seven three minus three into one two three का वैल्यू क्या होगा, ये किसके बराबर होगा। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप सबको पॉइंट में चेंज कर लीजिए। तो इसके फ्रैक्शन को तोड़िए तो पाँच ये पंद्रह दो सत्रह बट्टे तीन, सत्रह बट्टे तीन को आप करेंगे तीन पचे पंद्रह दो पॉइंट सिक्स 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 आएगा, फाइव पॉइंट सिक्स। इसमें आपको ऐड करना है कितना, जीरो पॉइंट सेवन थ्री, यानी कि फाइनली ये हो जाएगा सिक्स नाइन और ये कितना हो जाएगा तो थ्री और ये हो जाएगा सिक्स, यानी कि six point three nine six. इसमें से आपको माइनस करना है three point one two three, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री सेवन टू पॉइंट थ्री, यानी कि थ्री पॉइंट टू सेवन थ्री। देखिए थ्री पॉइंट टू सेवन दिया हुआ है, आंसर आपका यही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, 70 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? तो दिल्ली में स्थित नहीं है, दिल्ली में स्थित इंडिया गेट तो है, इंडिया गेट दिल्ली में स्थित है, जिसको लुटियंस ने बनवाया था, जिसको अक्सर ये पूछता है कि इंडिया गेट कौन बनवाया था, तो इंडिया गेट को लुटियंस बनवाया था। कब बनवाया था? तो 1931 ईस्वी में इसको बनवाया था लुटियंस, ठीक है। इसको शहीदों के लिए समर्पित करके बनवाया गया था, इसलिए इसका स्टार्टिंग में नाम ऑल इंडिया वार मेमोरियल रखा गया था। इंडिया गेट का नाम ऑल इंडिया वार मेमोरियल रखा गया था। लुटियंस 1931 में बनाया गया था, जो अभी दिल्ली में स्थित है। इसी तरह से गेटवे ऑफ इंडिया पूछता है, बहुत इंडिया गेट और गेटवे ऑफ इंडिया में कंफ्यूजन हो, हो जाता है लोगों को। तो इंडिया गेट दिल्ली में है, जबकि गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है, ठीक है। हुमायूं का मकबरा आपको भी पता होगा, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है और इसको बेगम हमीदा बानो, उन्हीं की जो वाइफ थी बेगम हमीदा बानो, उन्होंने हमीदा बानो बेगम ने इसको बनाया था, हमीदा बानो ने बेगम ने। बुलंद दरवाज़ा दिल्ली में नहीं है, बुलंद दरवाज़ा अकबर के द्वारा फतेहपुर सीकरी में बनवाया गया था, फतेहपुर सीकरी में है ये, फतेहपुर सीकरी में। और अल्लाही का दरवाज़ा भी जो है दिल्ली में है, इसको अलाउद्दीन खिलजी बनवाया था। अलाउद्दीन खिलजी में भी अल्लाह इससे मिला के अल्लाह अल्लाह, समझ रहे हैं, अलाउद्दीन खिलजी ने इसको 1305 ईस्वी में बनवाया था, जो कि दिल्ली में है। ये भी किला कहाँ है? दिल्ली में है। तो ये हमारा सेकंड सेशन था। अगला 30 क्वेश्चन हमारे पार्ट थर्ड में आएगा। अगर आपको ये सेशन पसंद आता है लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों को साथ शेयर करें। धन्यवाद।